नमस्कार मैं हूँ राशे का बजाज और आप देख रहे हैं जीन भारत रामजान के महीने में रोजे वरत रखने रात में तरावी की नमास पढ़ना और कुरान तिलावत करना शामिल है मुस्लिम समुदाय के लोग एक महीने तक रोजा रखते हैं और सूरज निकलने से लेकर डूबने तक कुछ नहीं खाते हैं और जैसा कि अभी मैं रांची के मस्जिद में मौजूद हूँ आईए कुछ लोगों से जानते हैं कि रमजान की पूरी विधी क्या है भी हमारे साथ मौजूद है मस्जिद के मौलाना आईए इन से जानते हैं कि रमजान करने का क्या फाइदा है क्या हर एक मुस्लिम रमजान करता है रमजान रूहानी फाइदा भी है जिसमानी फाइदा भी है रूहानी फाइदा जो जिसमानी फाइदा ये है के रुटूबातِ फास्दा यानि जो अज़जा हैं जिसम के जरासीम हैं वो रोजा रखने से दूर होता है और हर मुसल्मान मर्द और अवरत आकिल बालिग पर फर्ज़ है और रम्सल्मान आकिल बालिग मर्द पर फर्ज़ है और रम्सल्मान म्बारक का महीना ये तमाम महीनों से अफजल और बेहतर है और रम्सल्मान म्बारक का एक एक लम्हा लाह के अनवार और बरकात उतरते रहते हैं नाजल होते रहते हैं और ये गुनाहों से इंसान जब रोजा रखता है गुनाहों से पाक होता है और मुबर्र हो जाता है पाक साफ हो जाता है और अल्लाह से करीब हो जाता है और रमजान मुबारक का महीना ये मुसलमानों के लिए एक अहम महीना है हर मुसलमान को रोजा रखना चाहिए और भी आ अमाल करना चाहिए क्या है पूरी रमजान की विधी रमजान का महीना में जब सब्षा रखे रहते हैं हर जो है सुबह चार बजे भोर से जो भी खाना पीना होता से पहले खा लेते हैं और बाद में एक फानी भी नहीं पीते हैं सब जब मगरीब का टाइम होता है ना साम को छे बजे उसके बाद जो है सब रोजे अफ्तार करते हैं सब अपने घर में जूल करके जो भी बनता है सब बैठके एक जगा खाते हैं और रमजान, का बराकत का महीना है, इस हर से लेके पांग तक रोजय में रहते हैं सब लोग ना जितने भी रुज़दार हैं, उन लोग का आज़ य के रूल्दाद का बिल करता है और रोजय के महीना में सारा गुनाह माप हो जाता है है स्मझ आहिए नहींे और पॉछेशों टाइम नमाज पढ़ते हैं बहुत सा लोग रात को ताद पढ़ते हैं दू बज़े- रात को तीन Mike यि थे निम यह तीनilles- ऑनवाज माज अपने राजिस जूड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले